Channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाने जा रहे हैं Rajasthan ki prasiddh Makki Ki Ghat. फ्रेंड्स, मुझे तो ये बहुत पसंद है, जिन जिन को पसंद है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए फिर टेस्टी सी घाट बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन के अंदर पानी डाला है, लगभग एक लीटर मैंने इसके अंदर पानी डाला है। पानी को बॉईल होने के लिए मैंने रख दिया है। और इधर मैंने ली है Makki Ki Ghat, जिसे हम दलिया भी बोल सकते हैं, पर इसे हमारी देसी लैंग्वेज में Makki Ki Ghat ही बोला जाता है। पानी थोड़ा गुनगुना होने के बाद एक कटोरी जो मैंने दलिया लिया था, यानी Makki Ki Ghat ली थी, इस तरह लगातार चलाते हुए मैंने इसके अंदर डाल दी है। मीडियम फ्लेम पे गैस को रखना है और लगातार अच्छे से इसे चलाते जाना है। इसमें जो छिलके होते हैं, दो मिनट उबाल आने पर ये ऊपर आ जाएंगे। तो आपको इस तरह की स्टील की छलनी लेनी है और इस तरह से छलनी को अंदर इसके घुमाते हुए इन छिलकों को निकाल लेना है। जो मक्की के ये छिलके होते हैं वो हटने के बाद ही टेस्टी बनती है ये Makki Ki Ghat. तो अच्छे से मैंने दो से तीन बार छलनी को इसके अंदर घुमाते हुए ये सारे छिलके निकाल लिए हैं। छिलके अगर इसके अंदर पका दिए जाए तो इसका टेस्ट थोड़ा ख़राब हो जाता है, तो मैंने छिलके हटा लिए हैं और अच्छे से फिर इसे उबाल आने के लिए मैंने छोड़ दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी जो ये घाट है थोड़ी साफ़ भी हो चुकी है। सर्दियों में ये घाट तो मुझे खाना बहुत पसंद है, जिन्हें पसंद है वो इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो लगातार इसे चलाते हुए मैंने पकाया है। फिर मैंने इसके अंदर एक छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक डालना ज़रूरी होता है, तभी इसका परफेक्ट टेस्ट होता है। तो फिर मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से उबाल आने लगा है, ऊपर तक ये आने लगी है। तो इसी तरह से ये पकाई जाएगी और लगातार इसे चलाते ही रहना है ताकि ये बाहर ना आए। देखिए फ्रेंड्स, अब पानी भी अच्छे से कम हो चुका है और घाट अच्छे से फूल चुकी है और ये गाढ़ी होने लगी है। तो इस स्टेज पे लगातार चलाते रहना है, इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, वरना ये पैन के चिपक सकती। जब ये अच्छे से पकने लगती है तो इस तरह से उछल के बाहर आती है। तो फ्रेंड्स, इस जगह आप ध्यान रखिएगा, थोड़ा ध्यान से काम कीजिएगा, वरना इसके जो छींटे हैं उछल के हाथ पे आ सकते हैं और जलने का डर रहता है। तो ध्यान से इस जगह आप काम कीजिएगा, अच्छे से चलाते हुए इसे पकाइएगा। फ्रेंड्स, इस जगह जब ये उछलती है तो आप समझ लीजिएगा कि अब ये पक चुकी है। इसका मतलब ये होता है कि जब ये उछल के बाहर आ रही है या इस तरह से खदक रही है तो मतलब ये अच्छे से पक चुकी है। पकने के बाद मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इसे बाउल के अंदर निकाल लिया है। तो हमारी टेस्टी घाट बन के तैयार है। फिर मैंने थाली के अंदर घाट रखी है और थोड़ी सी शक्कर और थोड़ा सा रखा है मैंने घी। तो आप चाहे तो इसे शक्कर और घी के साथ भी खा सकते हैं, ऐसे भी सुपर टेस्टी लगती है। पर मेरा तो फेवरेट है दही और घाट खाना। मुझे तो सर्दियों में दही और घाट खाना ही पसंद है। इसे पकाते पकाते ही मुंह में पानी आ गया है और थाली में इस तरह देख के तो और ज़्यादा मुंह में पानी आ रहा है। तो इसे इस तरह से ज़्यादा अच्छे से खाया जाता है। थाली में थोड़ी घाट डाल ली जाए और ऊपर से दही मिला लिया जाए तो बात ही क्या है। तो अभी से मेरे मुंह में पानी आ रहा है, मेरा तो खाने का मन कर रहा है, तो मैं तो इसे एंजॉय करने जा रही हूँ।
आप भी बनाइए और सर्दियों में इसका आनंद लीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much friends.